Hello guys, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं table links frame in HTML। तो लास्ट हमने जो चैप्टर कराया था वो हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ था और वो भी HTML का था, और जिसको देखने के लिए आप आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। और लास्ट चैप्टर में जो हमने कंप्लीट किया था वो था list and images in HTML। तो आज हम कंप्लीट करने वाले हैं tables, links and frame in HTML। So मैं गाइस आपको बता दूं कि इसमें टॉपिक बहुत ज़्यादा है। टॉपिक मिनटू से इसमें हमारा टेबल बनाना है, उसके attributes हैं, उसके बाद उसके लिंकिंग है, और उसके बाद जो यूज किया गया है वो है हमारा फॉर्म क्रिएट करना है और उसके भी एट्रीब्यूट है। तो चैप्टर काफ़ी बड़ा है, तो ये चैप्टर हम जो कंप्लीट करेंगे वो पार्ट दो पार्ट में कंप्लीट करेंगे और पार्ट इसका फर्स्ट कंप्लीट कर लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आपने अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके आप पिछली वीडियो को देख सकते हो। चलिए, और मैं बता दूं एमसीक्यू टेस्ट भी अवेलेबल है, लेकिन ये टेस्ट इस वीडियो में नहीं दिया जाएगा, ये टेस्ट आपको सेकंड वीडियो में प्रोवाइड कराया जाएगा। मतलब दोनों वीडियो मीन टू से चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तब आप इस टेस्ट को दे सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं और स्टार्ट करते हैं HTML। तो table table mean to से टेबल क्या करता है, टेबल आपकी जो फॉर्मेटिंग होती है, मैं बता दूं कि मान लो जी अगर मैंने ये टेबल आपकी बना ली और टेबल ये और डेटा को ऑर्गेनाइज करती है और एक टेबुलेटर मैनर में लेती है। ओके, तो ये टेबल बना के हम किसी डेटा को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो अब आगे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या है। The HTML tables allow a user display tabulated data on web page in a very clear and uniform way. तो टेबल आपके डेटा को एक टेबुलेटर मैनर में लिखती है, रखती है और इसको वेब पेज वेब पेज में HTML में वर्क कर रहे हैं तो वेब पेज तो वर्क होने वाला है। और it is an orderly arrangement of data like a text, images, link, other tab tables etcetera, this that is stored in form of rows and column. तो टेबल में जो डाटा को फिलअप करते हैं तो रोज एंड कॉलम की फॉर्म में ही करेंगे। In intersecting of rows and column is known as cells. मान लीजिए आपकी ये कॉलम है और यहाँ पर ये रोज है, ठीक है। तो रोज एंड कॉलम आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो ये बनना है उसको हम सेल्स कहेंगे। तो the data in tables is contain in cells. तो डेटा जो टेबल में रखा जाता है वो किस में रखा जाता है, सेल्स में रखा जाता है। चलिए आगे की तरफ देखते हैं इसको। और basic table tags in HTML। HTML में कुछ टैग्स दिए गए हैं। नंबर वन जो टैग दिया गया है पहले पढ़ लेते हैं। हाँ, tables are create by table tag. जो टेबल बनाई जाती है वो टेबल टैग से बनाई जाती है। मैं इसमें थियरी एंड प्रैक्टिकल दोनों ही कंप्लीट करूंगा। Basic tag that are use to create a a table in HTML are follows. तो सबसे पहले table tag. Table tag क्या करता है? It is used to insert a table in a web page. Web page पे table insert करता है। It is a first tag which start and close as closes a table. Row tag, row क्या करता है? ये आपकी रो बनाने में काम आता है। Mean to say it is used to define a tables row. Tables row are group the of header, footer and body section that is created by the third third foot and uh, T body, sorry T foot and T body elements. Generally the first row of the tables is referred to as the header section. The last row of the tables are referred as a footer section and the middle row in the tables referred to a body section. तो एक table बनाते हैं, table में क्या होता है, जो सबसे ऊपर की रो होती है उसको हेडर सेक्शन कहते हैं, नीचे की रो होती है उसको फुटर सेक्शन कहते हैं और उसको हम कहते हैं जो बीच में डेटा होता है उसको हम बॉडी सेक्शन कहते हैं। तो यहाँ पर जो टी हेड होता है उसको हम table हेड कहेंगे, टी फुट टी फुटर कहेंगे और टी बॉडी और टी बॉडी कहेंगे। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं और यहाँ पर कंप्लीट करते हैं सेल टैग। सेल मतलब उसको सेल बनाने के लिए, तो इसके लिए हम starting tag TD and closing tag TD and TH starting code close and TH closing tag. तो मीटू से हम इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे कि इसमें आ, कैसे कैसे हम टी एच यूज करेंगे और कैसे कैसे हम टी डी यूज करेंगे। तो it is used to define a data cells, current cells और table header of table. These tags are the data container of the table. They can contain all sort of HTML element Like text, image, list, other tables. तो यहाँ पर जो टी एच और टी डी का यूज किया गया वो किस लिए किया गया, वो सेल में आपको टेक्स्ट इंसर्ट कराना है या फिर कहें कि इमेज कराना है या लिस्ट बनानी है, तो इसके लिए आप सेल टैग को, सेल टैग में टी डी का यूज करने वाले हैं। ओके, तो क्या बात करें कैप्शन की, तो यहाँ कैप्शन का यूज करेंगे। तो caption it is use to define the title of the caption for the table that provide a short description of the table tables purpose. मतलब जैसे आप table बनाते हो, table में आप हेडिंग डालते हो। मैं बात करूं यहाँ पर कि जैसे ये बना हुआ है, यहाँ पर आपको एक table की बात करूंगा मैं, यहाँ पे यह एक table बनाया है तो ये कैप्शन है हमारा, और यहाँ पर रोल नंबर, नेम और स्ट्रीम ये हेडिंग है और इसके अंदर हमने डेटा फिलअप किया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर कैप्शन का यूज करते हैं कि यहाँ पर table का नाम इंसर्ट कराने के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर क्या है कि HTML head, और हेड में आप टाइटल यूज कर चुके हैं पहले लास्ट वीडियो में मैंने बताया, तो टाइटल में क्रिएट table डाल देते हैं, अच्छी बात है। और फिर बॉडी में, बॉडी में जाने के बाद हम यहाँ पे यूज करते हैं, जैसे table बनाया हमने और कैप्शन यूज किया अ सिंपल table.
ओके, तो यहाँ पर फिर टी आर टेबल रो की बात की है तो T R mean to say caption and caption sorry T R की बात करें तो टेबल रो और टी डी की मतलब बात करें तो टेबल डाटा, यानी आपको रो में डेटा भरने के लिए आपको टी डी का यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ टी आर की बात फिर से बात कर रहे हैं और टेबल डेटा और table data and table data. तो आप यहाँ समझ सकते हो कि यहाँ पर ये सब टैग को यूज किया जा रहा है और क्यों किया जा रहा है। तो टी आर का use T R use to when you want to new table row to begin, मतलब नई आपको टेबल रो चाहिए तो आपको टी आर का यूज करना पड़ेगा। और टी डी मीन टू से कि टेबल डेटा, मतलब यहाँ पर टे, टेबल में डेटा को इंसर्ट कराना है। तो मैं यहाँ पर आप टेबल देख सकते हो कि ये, ये टेबल बनाई गई है। ओके, तो इस टेबल में आपको जो यूज किया किया गया है वो मैं आपको यहाँ पे फॉर्मेटिंग दे दे, दे देता हूँ। और मैंने यहाँ पहले से बना के रखा हुआ है तो मैं इसको इसमें जाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, ओपन विथ करता हूँ और अपना मैटर निकालता हूँ यहाँ से ओपन विथ। ओके, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक इसका स्ट्रक्चर बना हुआ है और तो इस स्ट्रक्चर में हम यहाँ पर बॉडी टैग, यहाँ पर आप जानते हो H T M L tag start होता है, क्लोज होता है, उसके बाद हेड टैग स्टार्ट होगा, ये भी क्लोज होगा, उसके अंदर हम कोई भी टाइटल डाल सकते हैं। और यहाँ पर बॉडी टैग के अंदर हमें टेबल टैग पहले से मैंने लगा हुआ है, यहाँ टेबल टैग है, यहाँ पर आपको डालना है तो यहाँ टेबल टैग इंसर्ट करेंगे T A B L E, T A B L E और टेबल टैग, और इसको भी क्लोज कर देंगे यहाँ पर आप, और यहाँ पर आप इसको टेबल को क्लोज कर देते हैं। अब जो आप स्टार्ट करने वाले हैं वो यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, टेबल में जाएंगे और आपको सबसे पहले कैप्शन यूज कर लेना है। मैं कर, मैं कैप्शन कर, कर देता हूँ C C A P T I one caption, और कैप्शन में हम डाल देते हैं, यहाँ इंसर्ट कर देते हैं स्टूडेंट स्टूडेंट्स, और यहाँ पर हम इसको क्लोज कर देते हैं C A P T I O N, और इसके अंदर डेटा को फिल करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कैप्शन हमारा बना है कि नहीं। तो इसमें से आप फाइल को सेव, मैंने पहले से फाइल सेव की हुई है, आप सेव सेव एज करके आ, इसमें डॉट HTML के नाम से आप सेव कर दें। लास्ट टाइम भी मैंने बताया था। यहाँ पे फाइल को सेव कर लेंगे और सेव करने के बाद मैं इसको रन करा के देख सकता हूँ कि कैप्शन हमारा आ गया कि नहीं आ गया। आप स्टूडेंट ये कैप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर आपको डेटा फिल करना है, तो डेटा फिल करने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पर जो टेबल का डेटा है, टेबल का डेटा में आप इंसर्ट कराने वाले हो टी आर, मतलब table row close, table row बनाना। और टेबल रो में जैसे कि हम यहाँ पर टेबल में चल रहे हैं तो टेबल में मुझे डेटा फिलअप करना है, रोल नंबर, नेम और स्ट्रीम। तो मुझे यहाँ पर रोल नंबर, नेम, स्ट्रीम के लिए मुझे सबसे पहले यहाँ पर इंसर्ट करना पड़ेगा यहाँ पर टेबल रो में, और यहाँ पर आपको इंसर्ट करना है जैसे कि टेबल डेटा। तो यहाँ पर सबसे पहले डालना है आपको, इंसर्ट करना है रोल नंबर, और आपको फिर से टी डी को क्लोज कर देना है यहाँ से टी डी, और टी डी को क्लोज करने के बाद आप इसको कॉपी पेस्ट कर लेंगे। आप जितना टाइप करेंगे उतना आपके प्रैक्टिस में आएगा, और प्रैक्टिस में आएगा तो आप ज़्यादातर सीखेंगे। देखिए, और यहाँ पे फिर आपका एक, एक रो बन जाएगी। एक रो में क्या होगा कि मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि ये आपकी ये रो बनने वाली है, यहाँ पर रोल नंबर, नेम और स्ट्रीम की। ओके, तो इसके लिए आप क्या करने वाले हैं, यहाँ पर आप अपने HTML में यहाँ पर रोल नंबर, नेम और stream, name and stream, S T R E A M, okay, और यहाँ पर आपको टी आर टैग को क्लोज भी कर देना है साथ ही साथ टेबल रो को, और इसको सेव कर देना है। आप सेव करेंगे, फाइल में जाके सेव कर देते हैं इसको, और सेव करने के बाद इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ रोल नंबर, नेम और स्ट्रीम आ चुका है। लेकिन आप यहाँ पर देख रहे हो कि यहाँ बॉर्डर नहीं है, तो बॉर्डर की बात हम आगे करने वाले हैं। तो हम और भी डेटा को फिलअप कर लेते हैं अकॉर्डिंग दिस टेबल. ये टेबल दी है, ये सब हम इंसर्ट कर लेते हैं यहाँ से, और यहाँ पे हम इंसर्ट करने के लिए सबसे पहले इसको कॉपी कर लेंगे, और कॉपी करने के बाद हम फिर से डेटा को रखेंगे, और यहाँ पर आप रोल नंबर है, रोल नंबर जीरो वन हो गया, नेम आ, नेम हम टेबल में देखेंगे माधव और साइंस, तो यहाँ पर हम M A D H A V Madhav and science, stream है इसकी science, S E I E N C E. Okay, मैं इसको फिर से सेव कर लिया और मैं फिर से डेटा को कॉपी करूंगा और इसमें चेंज करने वाला हूं। इसमें रोल नंबर टू हो जाएगा। रोल नंबर टू में आप इंसर्ट करने वाले हो, रोल नंबर टू, एक मिनट, रोल नंबर टू, और यहाँ पर आप नाम लिखने वाले हो, ना नेम है सचिन कॉमर्स। ओके, तो यहाँ पर आप सचिन टाइप करने वाले हो, सचिन, और स्ट्रीम है इसकी कॉमर्स। ओके, तो मैं सिर्फ ये दो कॉलम ही यहाँ पर इंसर्ट कर रहा हूँ। कंट्रोल एस कर दिया मैंने यहाँ से। कंट्रोल एस करने के बाद इसको देखता हूँ कि यहाँ पर रोल नंबर के नीचे नेम, स्ट्रीम ये सब आ चुका है। तो चलिए आगे की तरफ देखते हैं आगे क्या है और क्या क्या हमारे इसमें attributes हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर आप पढ़ने वाले हैं टेबल टैग। तो टेबल टैग हमने यूज कर लिया है और अभी देखते हैं ये table tag is use to create a table in H T M L. Table tag का यूज HTML में टेबल बनाने के लिए होता है। The table tag is H T M L are tables and मतलब starting tag and closing tag. इसका मीन तो आप सम, आ, समझते हैं कि क्लोजिंग के लिए वर्क करता है। Everything to be put in table should be enclose between these tab, these two tab. जो भी हम टेबल में बनाएंगे वो इन दो टैब के बीच में ही बनाएंगे। Since table is a container tag, table एक कंटेनर टैग होता है, thus both the tags are required. तो इसके लिए हमें दोनों टैग्स की जरूरत पड़ती है, starting tag and closing tag. चलिए आगे की तरफ देखते हैं आगे।
अब उसके attribute की बात करते हैं। तो यहाँ attribute आ गया, तो attribute में बॉर्डर, सबसे पहले बॉर्डर एक attribute है और इसके कंटेनर की भी बात करेंगे साथ में, कि सॉरी एलिमेंट की, use to display border around the cell. तो सेल के चारों तरफ आप अभी देख सकते हो कि यहाँ पर चारों तरफ इसमें कोई बॉर्डर नहीं है। तो आप इसके लिए क्या यूज करने वाले हो कि आप टेबल के अंदर बॉर्डर लिखकर उसकी कोई भी कोई वैल्यू दे देंगे वन टू थ्री। तो मीन टू से कि मैं यहाँ पर अगर टेबल के अंदर बॉर्डर लिख देता हूँ या और यह टेबल के अंदर मैं यहाँ पर बॉर्डर लिख देता हूँ और इसका एलिमेंट देता हूँ और एलिमेंट में मैंने लिख दिया वन और मैं कंट्रोल एस करता हूँ और यहाँ पर कंट्रोल एस करने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर ब्राउजर में क्या चेंजेस होते हैं। तो ब्राउजर में जाएंगे आप और मैं रिफ्रेश करूँगा तो देखिए यहाँ पर टेबल में बॉर्डर आ चुका है। तो वन टू थ्री का क्या मतलब है, यहाँ पर टाइप करके देख लेते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने टू नहीं थ्री नहीं फोर टाइप किया और कंट्रोल एस किया और ब्राउजर में रिफ्रेश किया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये बॉर्डर डार्क हो चुका है। ओके, तो थिक हो चुका है, इसलिए वन टू थ्री इसका साइज है। अब बात करते हैं यहाँ पर तो border colour use to specify the colour of table. Table में बॉर्डर कलर आपको इंसर्ट करना है तो आपको यहाँ क्या डालना है, टेबल में बॉर्डर कलर और कलर का नाम है ना। तो यहाँ बॉर्डर कलर और कलर का नाम आप डाल सकते हो। यहाँ बात करिए कि हेक्सा नंबर या फिर आरजीबी कलर। तो आरजीबी कलर तो रेड ग्रीन ब्लू टाइप में आप कोई भी कलर सिंपली ले सकते हो। तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे यहाँ पर बॉर्डर कलर की। तो यहाँ पर आ, साथ के साथ बॉर्डर कलर भी डाल देते हैं, B O R D E R C O L O R, और यहाँ पर बॉर्डर कलर मैं कर देता हूँ रेड। ओके, तो मैं रेड कर देता हूँ, कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद फिर से मैं रिफ्रेश करता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हो बॉर्डर का कलर रेड हो चुका है। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं सर्च कर लेता हूँ, colour hexadecimal code. Okay, तो कलर के कोड भी हैं और यहाँ पर हम बात करते हैं H T M L colour code, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये अलग अलग कोड हैं यहाँ पर, और आप जो भी टाइप करोगे उस टाइप का कलर आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे जैसे कलर टाइप करता हूँ, मैं यहाँ पर आ, बात करता हूँ यहाँ पर B eight D six F D, तो यहाँ पर हैश लगाऊंगा। जितने भी ये टैग आते हैं बी एट और D six F D, D six F D, ये एक कलर कोड बन गया। मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद मैं इसको फिर से रिफ्रेश करता हूँ और आप देख सकते हो कि यहाँ पर कलर इसका चेंज हो गया। कैसे, जो कलर कोड यहाँ से मैंने लिया हुआ था। ओके, तो इस तरह आप कलर कोड ही याद रखना पड़ेंगे, लेकिन यहाँ से सबसे बेटर है कि आप सीधे सीधे कलर कोड डाल दो। जैसे ग्रीन डाल दिया मैंने और ग्रीन में कंट्रोल एस करता हूँ और कंट्रोल एस करने के बाद मैं देख सकता हूँ कि ये बॉर्डर का कलर ग्रीन हो चुका है। चलिए नेक्स्ट attribute की बात कर लेते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट हो गया। Frame allow you to state which portion of the border will the render display, मतलब बात क्या है इसमें फ्रेम में अप्लाई करना है और इसकी वैल्यू कौन सी हो सकती है कि आप वर्ड की बात करेंगे, above below, horizontal side, V side, vertical side, box और बॉर्डर एक्सेट्रा। तो बात करें वर्ड में तो सभी में आ जाता है लगभग, लेकिन बात करें बॉर्डर एबव या फिर बिलो की, तो चलिए हम यहाँ पर जो भी attribute use होता है वो देख लेते हैं और attribute है फ्रेम। ओके, तो फ्रेम के बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं एबव। ओके, तो देखते हैं क्या अंतर होने वाला है, क्या डिफरेंस होने वाला है यहाँ पर। और यहाँ पर आप यहाँ पर करेंगे फ्रेम और एबव कर देते हैं, A B O B E control S, और यहाँ पे आप देख सकते हो क्या डिफरेंस होने वाला है कि यहाँ पर एबव से हट गया है। और यहाँ पर हम और भी चेंजेस करने वाले हैं, जैसे कि और भी हमारे यहाँ पर दिए हैं। बिलो की बात करें यहाँ पर तो बिलो की बात करेंगे, B E L O W control S करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ से तो सारा सब कुछ हट गया। मैंने क्या चेंजेस किया था, फ्रेम ओ बिलो, ओके कंट्रोल एस, और ट्राई करके देखता हूँ कहाँ गलती हुई। बिलो आप देख सकते हो, यहाँ ध्यान से देखिएगा कि बॉर्डर देख रहे हो कि आप सिर्फ बिलो नीचे नजर आ रहा है और ऊपर कोई बॉर्डर नहीं है। लेकिन वर्ड की बात करें तो यहाँ पर वर्ड में हमारे लगभग सारा आ जाता है, V O I D control S, और देखेंगे आप यहाँ पर कि वर्ड में, सॉरी वर्ड में कोई भी यहाँ पर बॉर्डर नहीं रहता है। ओके, तो अब थोड़ा और यूज कर लेते हैं इसमें box, box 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 B O X control S, और बॉक्स में आपका सारा का सारा आ गया। तो मैं थोड़ा इसमें गलत बोल गया था कि वर्ड सारा बॉर्डर क्लियर कर देता है और बॉक्स सारा बॉर्डर ले आता है। तो यहाँ पर देखिए कई सारे हमारे वैल्यू दी हुई है, आप वैल्यू सारी यूज करके देखिएगा, अच्छा लगेगा थोड़ा। सेल स्पेसिंग, तो सेल स्पेसिंग का मीन होता है give the amount of the space between cell. Cell के बीच में स्पेस में ध्यान से ध्यान ध्यान से देखना है इसको कि मैं यहाँ सेल स्पेसिंग करूंगा और यहाँ पर मैं पिक्सल मतलब सेल स्पेसिंग यूज कर लेता हूँ यहाँ पर सेल स्पेसिंग के लिए सेल स्पेसिंग I N G, और यहाँ पर कोई वैल्यू डालते हैं, इसमें यहाँ पिक्सल में डालता हूँ तो यहाँ फाइव पिक्सल, ओके, और मैं कंट्रोल एस करता हूँ। तो कंट्रोल एस करने के बाद आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर मैंने फाइव किया है, तो यहाँ मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो बॉर्डर था उससे डिस्टेंस हो गया है। चलिए यहाँ पर फिर से चेंज कर लेते हैं और चेंज करके फिर से प्रैक्टिकल कर लेते हैं। यहाँ पर मैं टेन कर देता हूँ और फिर से कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद मैं यहाँ देखता हूँ कि यहाँ स्पेस ज़्यादा हो चुका है। ओके, तो सेल स्पेसिंग होप्स हो कि आपका क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सेल पैडिंग। तो cell padding gives the amount of the space between the cell border and the cell content. तो सेल स्पेसिंग क्या करता है, बॉर्डर और कंटेंट के बीच में स्पेसिंग करता है। तो यहाँ पर सेल पैडिंग, तो सेल पैडिंग हम यहाँ पर इंसर्ट कराने वाले हैं मिंटू से कि यहाँ इस attribute का यूज करने वाले हैं C E double L P A double D I N G, और यहाँ पर सेल पैडिंग भी हम टेन पिक्सल कर देते हैं और कंट्रोल एस करते हैं। और ध्यान से देखिएगा, मैं रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पर ये देख पा रहे हो आप कि यहाँ अब स्पेस ज़्यादा हो चुका है, मतलब सेल के बीच यहाँ पर बॉर्डर के बीच में और जो भी हमने डेटा फिलअप किया उसके बीच में। ओके, अब नेक्स्ट जो हमारा attribute यूज होने वाला है, हम नेक्स्ट attribute की बात करें तो अलाइन की। तो use to align the table completely. अब टेबल को अलाइनमेंट लेफ्ट सेंटर राइट ही अलाइनमेंट होते हैं, तो इसके लिए हम यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम फिर से करेंगे ए एल I G N और यहाँ पर attribute करने वाले हैं, सॉरी इसके अंदर हम जो फिलअप करने वाले हैं वो सेंटर हमने कर दिया है, एलिमेंट सेंटर है। और मैं यहाँ पर फिर से इसको रिफ्रेश करूँगा, आप देख सकते हो कि टेबल आपके पेज के सेंटर में आ चुकी है। इसी तरह हम इसको राइट में भी कर सकते हैं और लेफ्ट में भी कर सकते हैं। तो मैं आर आई जी एस टी करूँगा, कंट्रोल एस, और आप देख सकते हो कि टेबल राइट में आ चुकी है। ओके, तो मैं इसको हाल फिलहाल सेंटर ही कर लेता हूँ। और नेक्स्ट हमारा जो कंट्रोल एस सेंटर में, और नेक्स्ट जो नेक्स्ट attribute है, नेक्स्ट attribute को भी हम कंप्लीट कर लेते हैं साथ के साथ। वीडियो काफ़ी बड़ी हो रही है बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। बैकग्राउंड, तो use to set an image as background of data. तो आपको बैकग्राउंड में इमेज इंसर्ट करानी है, तो इसके लिए क्या होता है कि आप सबसे पहले इमेज को से, सेव कर लीजिएगा। तो जहां आपका डेटा मतलब जहां पे आपके टेबल सेव है, टेबल मैंने सेव की हुई है, मतलब आपके जो कोडिंग सेव है वहां कर लीजिएगा और इमेज का नाम देखिए। तो वैसे मैं इमेज पर राइट क्लिक कीजिएगा और प्रॉपर्टीज करके पहले इसका एक्सटेंशन देखिएगा, इस एक्सटेंशन है पी एन जी। ओके, तो यहाँ इमेज का नेम है वो है इमेज। ओके, इमेज का नेम ही इमेज है। तो यहाँ पर आप आपको या पिक्चर इंसर्ट करानी है तो आप जो यूज करने वाले हो वो है B S C K G R O U N D. Okay, तो अब बैकग्राउंड आपने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर इमेज का नाम, तो इमेज का नाम ही इमेज है और यहाँ पर आप टाइप करने वाले हो image dot P N G. Okay, इसका एक्सटेंशन है, कंट्रोल एस करता हूँ और मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो क्या चेंजेस होने वाले हैं कि इमेज इसमें इंसर्ट होने वाली है। ओके, तो आप देख सकते हो कि Subscribe नाउ. ओके, ये इमेज थी और मैं आपको यहाँ पर दिखा दूं कि ये इमेज ही Subscribe नाउ की इमेज है। ओके, तो आगे जो attribute यूज होने वाला है उसको देखते हैं, बीजी कलर। तो use to add a colour in the table background. Table के बैकग्राउंड में जो कलर आपको यूज करना है तो उसके लिए भी आप कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं इसके लिए इसमें से आ, मैं बीजी के बैकग्राउंड को हटाऊंगा, यहाँ पर बीजी कलर करने वाला हूँ, B G C O L O R, और यहाँ पर कलर मैं आपको रेड ब्लू ब्लू कर लेता हूँ। ओके, और कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद आप टेबल का कलर देखेंगे, बैकग्राउंड कलर ब्लू कलर में हो चुका है। ओके, तो यहाँ पे पर्टिकुलर वे में हम इसका इसमें कॉलम का भी कलर चेंज कर सकते हैं। कॉलम का कलर चेंज करने के लिए आपको जो यूज होना है टेबल रो, टेबल रो में आपको table row table data. Okay, तो यहाँ पर आपको जो यूज करने वाले हो आप इसको लिए तो यहाँ पर यहाँ पर आप मैं यहाँ पर जो यही बीजी कलर का एट्रीब्यूट डालूँगा और मैं कोई भी कलर ले सकता हूँ। मैंने ग्रीन ले लिया है और ग्रीन लेने के बाद आप जब रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर कलर ग्रीन होने वाला है। तो मैं कंट्रोल एस करके अपनी टेबल की तरफ चलता हूँ और मैं यहाँ पर देखता हूँ मैंने रिफ्रेश किया है तो यहाँ पर कलर हो चुका है। इसी तरह आप इंडिविजुअली किसी सेल का भी कलर चेंज कर सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट attributes के बारे में देखते हैं। हाइट, हाइट की बात करते हैं कि यहाँ हाइट एंड विड्थ। तो चलिए टेबल में देखते हैं हाइट और विड्थ का क्या मैटर है। मैं हाइट इसकी चेंज करता हूँ। यहाँ पर मैं टेबल में H E I G H T और मैं हाइट कर देता हूँ, परसेंटेज में करता हूँ five hundred, five hundred, okay, percentage की कंट्रोल एस किया। अभी मैं इसके थोड़ा नॉर्मल वे में आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये है हमारे हंड्रेड परसेंटेज, मतलब मैं इसको अभी हंड्रेड परसेंट पे देख रहा हूँ और अब मैं इसको सेव कर रहा हूँ, मतलब सेव करके मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो कि इसकी जो हाइट है वो कितनी ज़्यादा हो चुकी है। देख सकते हो आपकी हाइट ज़्यादा हो चुकी है। अभी मैं इसी तरह विड्थ की बात करूँ तो यहाँ भी विड्थ हाइट मैंने वैसे ज़्यादा कर ली, हाइट इतनी नहीं करनी चाहिए थी मुझे, हाइट मैं हिसाब से करूँगा, कंट्रोल एस और मैं हाइट को फिर से चेंज करता हूँ, यहाँ पर हाइट ठीक हो चुकी है। ओके, इसी तरह आप विड्थ की बात करेंगे तो यहाँ पे W I D T H और विड्थ की बात करूँ तो यहाँ विड्थ को भी आप हंड्रेड परसेंट कर दीजिएगा, बेटर रहेगा। और हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, कंट्रोल एस करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो विड्थ भी इसकी हंड्रेड परसेंट हो चुकी है। ओके, तो इस तरह आप ये सब कुछ चेंज कर सकते हो। और उसके बाद आगे हमारे पास जो दिया हुआ है वो है T R tag. T R tag mean to say सबसे पहले टी आर टैग के बारे में जान लेते हैं। तो पर ये क्या लिखा हुआ, the various attribute table tag are follows. अभी कुछ और attributes की बात करेंगे तो टी आर में तो T it denotes the table row, मतलब it stand for table row. This tag is use to create a new row of data in a table T R. तो टी आर का मतलब आप समझ चुके हो कि मैंने अभी अभी यहाँ पर जो टेबल बनाई है सब में टी आर यूज किया है। ओके, डेटा को आप इंसर्ट कराने के लिए टी आर का यूज करेंगे। ओके, तो मीन टू से न्यू रो को इंसर्ट कराने के लिए आप टी आर का यूज करने वाले हैं। और ये इसके जो attributes हैं वो अलाइन है, बीजी कलर है और वर्टिकल अलाइन है। तो यहाँ पर अलाइन की बात करें तो align use to align the content in a table row. तो यहाँ पर टी आर में अलाइन लेफ्ट राइट सेंटर करते हैं तो मैं एक ही प्रैक्टिस करूंगा, आप खुद कर लेना। टी आर में आप मैं यहाँ से हाल फिलहाल अलाइन की बात करूँगा, A L I G N और अलाइन मैं इसका सेंटर करने वाला हूँ C E N T E R. तो देख सकते हैं डेटा आपका सेंटर में हो जाएगा, इसका अलाइन सेंटर हो जाएगा। और मैंने रिफ्रेश किया, आप देखिए जो भी डेटा है वो सेंटर में हो चुका है। नेम देखिए यहाँ पर लेफ्ट में है, यहाँ सेंटर पर है। और हम नेक्स्ट इसमें attributes यूज करने वाले हैं बीजी कलर। तो बीजी कलर मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि बीजी कलर अभी ग्रीन था यहाँ पर और मैंने यहाँ पर चेंज किया तो ब्लू हो चुका है। और यहाँ पर अब मैं कंट्रोल जेड करूँगा तो नहीं, यहाँ पर BG colour, BG colour yellow, Okay, Y E double L O W, control S, और मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ कलर येलो हो चुका है। तो इस तरह आप इसके एट्रीब्यूट यूज कर सकते हो। वी अलाइन का मतलब होता है V align specify the vertical alignment of the content in a table row. ये हमारा लेफ्ट राइट सेंटर वर्क करता था, ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल वर्क करता है। ओके, तो वी अलाइन टॉप की बात करेंगे तो यहाँ पर आप इसमें वी अलाइन, ओके, तो यहाँ पे V align L I G N और बात करते हैं, मतलब बात नहीं करते हैं, मतलब टाइप ही कर लेते हैं इसको। कंट्रोल एस करेंगे, कंट्रोल एस करने के बाद आप देख सकते हो कि ये अलाइन टॉप, ओके, तो छोटा बड़ा कर लेता हूँ मैं इसको थोड़ा। अब पहले सबसे पहले तो इसको नॉर्मल कर देता हूँ, ये हाइट और ब्रेथ ने कुछ ज़्यादा ही इसको प्रॉब्लम कर दिया। चलिए अब अलाइन की बात करते हैं, तो अलाइन टॉप वी अलाइन, यहाँ पे A L I G N, spelling गलत हो रही है, A L I G N, control S करते हैं। अब आप देख सकते हो कि जो भी हमारा आ, कहीं ना कहीं क्या गलती हो रही है, वी अलाइन, यहाँ पर एक काम करते हैं, मैंने हाइट भी चेंज, हाइट सबसे पहले यहाँ पर एक ज़रूरत होती है कि हाइट, हमारी हाइट यहाँ पर एक जो सेट था वो प्रॉपर सेट था यहाँ पर, तो अब मैंने हाइट इसकी ज़्यादा कर ली है और हाइट मैंने हंड्रेड परसेंट की है, तो हंड्रेड परसेंट अब आप कर सकते हो कि टॉप मिडिल बॉटम, तो यहाँ पे मैं बॉटम टाइप करता हूँ और कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद आप देख सकते हो कि जो भी हमारा डेटा है वो कंटेंट बोले, कंटेंट हमारा अब मतलब बॉटम नीचे आ चुका है। इस तरह आप क्या कर सकते हो, टेबल रो के एट्रीब्यूट को यूज कर सकते हो। चलिए आगे तरफ देखते हैं और क्या क्या है। चलिए तो यहाँ पर टी डी टैग, अब टी डी टेबल डेटा की बात करें तो टेबल डेटा में भी हमारे बहुत सारे टैग हैं और it denotes the table data. This tag is used to with specifying और सेल और table data within a table. It is container tag. This various attribute T D tags are as. तो टेबल डेटा को भरने के लिए हम टी डी का यूज करते हैं और यहाँ पर जो यूज करने वाले हैं टैग एट्रीब्यूट, सॉरी जो एट्रीब्यूट यूज करने वाले हैं वो एट्रीब्यूट कौन कौन से हैं हमारे, अलाइन। तो अलाइन का मतलब है कि वही लेफ्ट सेंटर राइट। तो यहाँ पर टेबल डेटा के लिए हम बात करें तो टीडी में जाएंगे हम और टीडी में जाकर हम चेंज करने वाले हैं, इसी को हम ले लेते हैं। आ, सबसे पहले जो हमारा टैग था वो था टीडी का अलाइन, तो अलाइन ही यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और अलाइन को यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं, कंट्रोल we और कंट्रोल एस करते हैं सेंटर, और तो सेंटर तो नहीं रहने देते, इसको टॉप पर कर देते हैं, कंट्रोल एस और सॉरी लेफ्ट राइट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम राइट पर कर देते हैं इसको, कंट्रोल एस कर देते हैं, लेकिन इसकी विड्थ भी थोड़ी कर देते हैं, W I D T H और W I D टी एच और यहाँ पर विड्थ भी हमारी हंड्रेड परसेंट कर देते हैं। ओके, कंट्रोल एस करते हैं और देख सकते हैं कि यहाँ क्या चेंजेस होने वाला है। यहाँ चेंजेस क्या देखिए आप यहाँ पर जो भी डेटा है वो राइट में आ चुका है। ओके, तो लेफ्ट, अब मैं बात में बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर राइट की बात करूँ तो ऑफ सेंटर की C E N T E R control S करेंगे। कंट्रोल एस करने के बाद मैं देख देख सकता हूँ इस डेटा पे आप फोकस करेंगे और यहाँ देखेंगे कि अब ये सेंटर में आ गया है। ओके, तो नेक्स्ट हम attribute का यूज करते हैं। यहाँ पर attribute देखते हैं नेक्स्ट क्या है, height and width. Set the height and width of a cell. Cell की हमें हाइट और विड्थ सेट करनी है। तो हम हाइट और विड्थ सेट करने के लिए फिर से यूज करने वाला हाइट और कितने पिक्सल जो भी है हम सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर चलते हैं हाइट, हाइट और हम बात करते हैं यहाँ पर हाइट मीन टू से कि यहाँ पर वन वन एक मिनट यहाँ one two five percentage. Okay, तो यहाँ पर कंट्रोल एस करते हैं। कंट्रोल एस करके इसकी हाइट देखते हैं कि हाइट में क्या अंतर पड़ने वाला है। आप देखिए कि हाइट में काफ़ी ज़्यादा अंतर पड़ चुका है, हाइट इसकी बढ़ चुकी है, बाकी सबकी हाइट यहाँ पर नॉर्मल है। ओके, तो यहाँ पर सेकंड attribute हो गया। अब attribute की बात करते हैं, col span allow to the user stretch a cell span multiple column. मतलब यहाँ पर हम कहें कि आ, मैं एग्जांपल इसके थ्रू समझाने वाला हूँ कि यहाँ पर आ, वापस चलेंगे, वापस हम बात करते हैं यहाँ पर इसकी। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो जीरो वन है वो पूरे में आ जाए, माधव और साइंस हट जाए, या फिर मैं चाहता हूँ कि ये जीरो वन इस पूरे में आ जाए और बीच के कॉलम गायब हो जाए। ओके, तो यहाँ पर ऐसा करने के लिए हमें जो attribute यूज करने पड़ेंगे वो attribute हैं हमारे आगे। आ, मैं आपको जहाँ थे वहीं पर चलते हैं, कॉल स्पैन। ओके, तो यहाँ पर कॉल स्पैन देखते हैं। Col span allow to user to stretch a cell span multiple column, मतलब मल्टीपल कॉलम मीन टू से कि मैं बात करूं यहाँ पर मल्टीपल मल्टीपल कॉलम की, तो मैं सबसे पहले यहाँ पर के लिए और कोडिंग से पहले मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं कि ये रोल नंबर मैं चाहता हूँ कि रोल नंबर ये पूरे में हो, मतलब मर्ज हो जाए। ओके, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर सबसे पहले attribute यूज करना है कॉल स्पैन। कॉल स्पैन में आपको कितने कॉलम चाहिए, यहाँ पर देख सकते हो कि one two three one two three, मतलब ये थ्री कॉलम को मुझे एक करना है। रोल नंबर को, नेम को और स्ट्रीम को मुझे एक करना है। तो एक करने के लिए मुझे यहाँ पर जो इसके थ्री, यहाँ पर मुझे थ्री वैल्यू देनी पड़ेगी और यहाँ पर मैं इसको इन दोनों को मैं यहाँ से ख़त्म कर दूंगा। ओके, तो मैं मैं यहाँ से इनको हटा देता हूँ और मैं कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद दिखाता हूँ आपको कि रोल नंबर तीनों में मर्ज हो जाएगा। ओके, मैं रोल नंबर आप देख सकते हो कि ये तीनों में मर्ज हो चुका है। ओके, तो इस तरह आप कॉल स्पेन कर सकते हो, मर्ज कर सकते हो सेल्स को। और इसके बाद अब जो यूज करने वाले हैं हम कॉल स्पेन के बाद जो attributes यूज होता है हमारा वो है हमारा रो स्पेन। रो स्पेन मतलब कि ये रो को भी हमारे मर्ज करेगा। मीन टू से मैं इसको वापस से जैसा है वैसा कर देता हूँ और यहाँ कंट्रोल एस वापस यूज करता हूँ। यहाँ पर इसको कॉल स्पेन की जगह मैं रो स्पेन करता हूँ। यहाँ पर row span R O W, okay, R O W span किया। लेकिन इसके साथ साथ हमें क्या चाहिए, जो फर्स्ट डेटा है मीन टू से कि यहाँ पर हमें चाहिए कि यहाँ पर जो जो ये डेटा है मुझे वन और टू, वन और टू को एक में मर्ज कराना है, तो मुझे यहाँ टू की वैल्यू टू का डेटा फिनिश करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं जो वैल्यू टाइप करूँगा रो स्पेन मुझे दो कॉल दो मुझे तो इसमें दो मर्ज करने के लिए मैं यहाँ टू टाइप करूँगा और यहाँ से वन को हटा के मैं इसको टू को हटाऊंगा और कंट्रोल एस करूंगा और कंट्रोल एस करने के बाद वापस जाऊंगा। अब मुझे यहाँ पर इन दोनों को मर्ज होते हुए देखना है और मैं इसको रिफ्रेश कर दूंगा। ओके, और यहाँ क्या मर्ज हो चुका है, यहाँ तो कुछ गलत ही मर्ज हो चुका है, शायद कहीं ना हमने कहीं ना कहीं हमने कोडिंग में गलती कर दी है। तो सबसे पहले कोडिंग चेक करेंगे यहाँ पर कि हमने कोडिंग में कहाँ गलती की हुई है। कोडिंग में हमने ये गलती की हुई है कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो डेटा मर्ज हो रहा है वो रोल नंबर का हो रहा है। मीन टू से कि मुझे हो सही रहा है कि देखिए यहाँ पर ये वाली जो रो है और ये वाली रो ये मर्ज हो चुकी है मीन टू से। अब मुझे इसको मर्ज करना है, तो मुझे इसको मर्ज करने के लिए मुझे अपनी कोडिंग में यहाँ चेंज करना है और यहाँ पर मुझे करना है थ्री। ओके, मैं जैसे मैं यहाँ थ्री करता हूँ और थ्री करने के बाद मुझे कोई और डेटा तो रिमूव नहीं करना है, मुझे रोल नंबर ये वाला भी डेटा रिमूव करना है। और ये वाला डेटा जैसे आप रिमूव करोगे तो आप देख सकोगे कि यहाँ पर रोल नंबर कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर मैं देखिए आप देख सकते हो कि रोल नंबर आपका कन्वर्ट हो गया। यहाँ पर तीन रो मतलब फर्स्ट रो, सेकंड रो और थर्ड रो को इसने मर्ज कर दिया है। तो एम एस वर्ड में आप जो मर्ज सीखे थे तो ये वही मर्ज है। और मैं एक बार फिर से इसको मुझे प्रैक्टिकल पहले बता देना चाहिए था। मैं जो टेबल है उस टेबल को मैं फिर से इसमें एम एस वर्ड में यूज करके बता देता हूँ आपको कि मैं एम एस वर्ड की तरफ चलता हूँ और टेबल को इंसर्ट कराता हूँ यहाँ पर। और टेबल इंसर्ट कराने के लिए इंसर्ट टेबल में जाऊँगा और इंसर्ट टेबल में यहाँ पे आ, मैंने ये ले लिया। ओके, तो मर्ज करने के लिए जैसे मैंने सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर मर्ज किया। तो ये इस तरह मर्ज करने की हम इतनी जैसे बात कर रहे थे और इसी को हमने यहाँ पर आके समझा। ओके, ठीक, तो चलिए आगे की तरफ देखते हैं कि आगे आ, कोई और भी attributes दिया हुआ है क्या हमारे बुक में। We align determine the placement of content in cell, mean to say कि यहाँ पर जो टेबल का डेटा है उसको वी अलाइन मतलब यहाँ पर टॉप, मिडिल और बॉटम कर सकते हो। तो टी डी को यूज कर लेते हैं यहाँ पर और टी डी यहाँ पर मैं इसको वापस करने की कोशिश करता हूँ और टी डी में जो डेटा हुआ है टी डी, ओके, तो टी वी टी डी में हम वी अलाइन की बात करते हैं यहाँ पर। ओके, तो वी ए L I G N okay अब हमें जो चाहिए वो पहले भी हम प्रैक्टिकल कर चुके हैं कि इसको टॉप में रखना है डेटा को या मिड में, तो कंट्रोल एस कर देता हूँ और कंट्रोल एस करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि डेटा में चेंज होने वाला है। और मैं रिफ्रेश किया, डेटा टॉप, ओके, तो मैंने किसमें चेंज किया, मैंने तो ये ध्यान दिया ही नहीं। चलिए मैं फिर से ध्यान दे लेता हूँ और देख लेता हूँ यहाँ पर। और मुझे ध्यान देने से पहले ये भी देखना है कि जो मैंने यहाँ पर attributes यूज किया है वो गलत है। क्लोजिंग टैग में कोई attributes यूज नहीं होता, वो होता है हमारा स्टार्टिंग टैग में, और स्टार्टिंग टैग है हमारा यहाँ पर। और कंट्रोल वी कर देता हूँ और कंट्रोल एस करता हूँ और देखता हूँ कि जो टीडी में जो डेटा फिलअप है वो अभी टॉप पर है या फिर नहीं हुआ है। तो मैं वापस जाता हूँ और इसको देखता हूँ, जो डेटा हमारा आप रोल नंबर देख सकते हो वो टॉप पर हो गया है। और मैं मिड की बात करूँ या बॉटम की बात करूँ तो मुझे यहाँ पर इसको बॉटम करना पड़ेगा, B O double T O M, okay, double T O M, और मैं कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद आप देख सकते हो कि ये डेटा बॉटम में जा चुका है। तो इस तरह आप क्या यूज कर सकते, टी डी टैग के attributes भी यूज कर चुके हो। वीडियो लेंथी हो रही है तो हम इसको दो पार्ट में कंप्लीट करने वाले हैं और थोड़ा सा और देखेंगे यहाँ पर टेबल हेडिंग की बात करेंगे यहाँ पर। तो to stand up for table header, this is is use to specify the tables header. Table headers की बात, बात करें तो फिर से हम वापस अपनी स्लाइड की तरफ चलेंगे और स्लाइड में ही हम वर्क कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो आप वापस जा रहे हैं और यहाँ पर यहाँ आप देखो, यहाँ पर ये रोल नंबर, नेम और स्ट्रीम, ये एक हेडिंग है। ओके, तो यहाँ पर हम हेडिंग की ही बात कर रहे हैं। टी एच यूज होता है, T H, T H use होता है वो हेडिंग के लिए यूज होता है। It display the content of table heading style and the content appear in bold. तो जब हेडिंग बनेगी तो वो बोल्ड में दिखाई देगा। A part of the difference both T H tag and T D tag are similar in function. तो बात करें कि टी डी टैग और टी एच टैग लगभग सेम जैसे ही होते हैं। Both tag have a some attribute और इनके कुछ attributes भी होते हैं। तो जो प्रोग्राम ये दिया हुआ तो इस प्रोग्राम को आप ट्राई कर लेना। मैं हाल फिलहाल आपको जो टी एच है उसका यूज बताने वाला हूँ। तो टी एच में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर। सबसे पहले मैं इनके जो सारे attributes हैं वो फिनिश करने वाला हूँ यहाँ पर टी डी। ओके, अब बात करें टी डी, टी डी मैंने कुछ ज़्यादा attributes फिनिश कर दिए यहाँ पर। ये यहाँ से लेके मुझे यहाँ तक attributes करने हैं। ओके, तो मुझे रोल नंबर को एक हेडिंग बनाना है। तो रोल नंबर को हेडिंग बनाने के लिए मैं टी एच और यहाँ पर भी टी एच करूँगा। ओके, कंट्रोल एस करूँगा और रोल नंबर के बाद मुझे यहाँ पर रोल नंबर, रोल नंबर के बाद मुझे जो सेकंड था टेबल में नेम और स्ट्रीम, तो मुझे नेम और स्ट्रीम को भी मुझे करना है। तो नेम को मुझे टी एच करना है यहाँ पर, T H and T H, और यहाँ पर स्ट्रीम को T H and T H. Okay, अब ये हमारी हेडिंग बन चुकी है। प्रैक्टिकली कर लेते हैं, कंट्रोल एस करते हैं और इसको रिफ्रेश कर लेते हैं और देख सकते हैं ये हल्का सा बोल्ड हो जाएगा।
ओके, आपने देखा कि ये हल्के हल्के बोल्ड हो चुके हैं, इसका डेटा और इसका डेटा में अंतर है। तो टी एच का जो यूज करते हैं वो करते हैं हम हेडिंग के लिए। ओके, तो यहाँ पर आप जब इस कोडिंग को यूज करोगे तो इस कोडिंग को यूज करेंगे तो आपको यहाँ ये आउटपुट ऐसे मिलने वाला है। ओके, तो हम आज इतना ही कंप्लीट करेंगे, वीडियो काफ़ी लेंथी हो रही है और लिंकिंग और फॉर्म को हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सो लिंकिंग हम अब कंप्लीट करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, सो गाइस मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और साथ के साथ सब कुछ समझ में आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, साथ के साथ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कंप्लीट करते हैं इसका part two. So thank you for watching my video.